तो यह वीडियो में आज मेरी फ्रेंड, मेरी ग्रोज़स्ट फ्रेंड, मेरी फैमिली, मेरी सिस्टर, तिव्या के लिए बना रहे हूँ, तिव्या भटनाकर के लिए मेरी गोलुम गोलु से, क्योटी से, शी लेफ्ट अस, शी लेफ्ट मी, अभी तो बस उसने स्टार्ट किया था, कि अपनी तरीके से वो जिंदेगी जीरेगी, इंडिपेंडेंडेंटली, किसी के ट्रैप में नहीं आएगी, खुद को संभालेगी, खुद को स्ट्रॉंग करेगी, एंजी, और परसिली फील कि, भगवान शायद खुद उसकी सफरिंग देख नहीं पाए, अंकल उसकी सफरिंग देख नहीं पाए, इतने सालों में, पिछले, नौ दर्स सालों में, आज तक मैंने कभी नहीं देखा कि, दिवयाने किसी के लिए कुछ गलत किया, किसी के साथ गलत किया, या किसी को दुख भी पहुचाया है, बस लोग ओने से उसको ही दुख पहुचाया है, उसी का ही इस्तेमाल किया है, इसपेशिली रिलिशिंशिप्स, इस हार एक लड़ की गलती करती है, एक रिलिशिंशिप्स से, गंदी से धोका खाने के बाद, प्रही से भी थोड़ा भी कोई सहरा दे देता है, उसे अपना सहरा मान लेती है, बिना उसका बैक्डराउंड जाने, बिना कुछ जाने, और दिविया तो मासूम थी, एक नम भूली थी, उस पागल को तो मैं समझाते थी, मतलब अगर मैं उससे समझाती होंगी, तो आप समझ सकते हो कि वो किस तरीके की थी, मैं खोद इतनी एमोशनल हूँ, तो वो मेरा, मेरा हजार होना थी, आज ये वीडियो में बना रही हूँ, बहुत जरूरी है ये बनाना, इस्पेशलि उस इंसान के लिए, जिसके वज़े से, मेरी दिविया ने इतना सफर किया, I know कि आज दिविया के साथ, जो भी हुआ दिविया हमारे बीच में नहीं है, इस बिकॉस अफ कोवीड, बट जो mental stress, जो physical abuse उसके साथ हुआ है, कोई भी इंसान, अगर उस face से घुज़रता, तो छोटी सी चोटी सी, एक बिमारी से भी लड़ने की, उस इंसान के पास ताकत नहीं होती, ये तो फिल भी COVID था, बहुत ही शराफद से, बहुत ही शानती से, मैं आप सब को ये चीज़ बता रही हूँ, and especially to you, गगन गबरू, उस दिन तुने क्या पोस्ट किया था, कि उसकी माँ और भाई, तेरे रिलेशन्शिप्स के अगेंस्ट थे, और वो नहीं चाहते थे तेरी शादी होए, और तेरे नाम पे वो पब्लिसिटी ले रहे, तेरी उकाद क्या है, क्या उकाद है तेरी, तु कौन है, तु यहाँ पे जो चार पांट जो गिने, चुने आर्टिस्ट को भी जानता है न, वो दिव्या के बदौलत, भीग मांगे तु हिमाचल से दिव्या के साथ यहाँ रहने आया था, और जो तेरे अगेंस्ट में, सिर्फ उसकी फामिली नहीं, मैं भी खड़ी थी, इसलिए वो चार साल मेरी दिव्या से बात नहीं हुई थी, युकि मुझे पता था, कि तू ऐसा ही निकलेगा, पर दिव्या तेरे प्यार में इतनी अंधी हो गई थी, इतनी अंधी हो गई थी, तूने तेरे बातों में इतना फसा लिया था, कि उसको आगे पीछे कुछ दिख नहीं रहा था, इसलिए उन्हा अपनी माबाप की सुनी, ना भाई की सुनी, ना मेरी सुनी, ना बाकी दोस्तों कुछ सुनी, और जिसके वज़े से आज वो हमारे बीच में नहीं है, समझा, तू पबलिसिटी देगा, तूझे मैं पबलिसिटी दे रही हूँ, अब तू ले पबलिसिटी मेरे से, तूझे मैंने कहा था ना, तेरा काला चित्ता खोल के रख दूंगी में, और अब देख, ये शुरुवात है, तूझे मैंने उपर से नीचे तक एक्सपोज नहीं किया ना, तो फिर तू बता मुझे, तो तेरे अगेंस जो हम लोग खड़े थे, वो इसके लिए गगन गब्रू, क्योंकि तू मॉलेस्टेशन एक केस में, शिमला में तेरे उपर केस चल रहा था, और जिसकी सजा छे महीने जेल में रहे के, तो लास्ट येर भुगत के आया है, वो भी बेल पे, और अभी कभी भी तू अंदर फिर से जा सकता है, और अभी तू जाएगा ही, क्योंकि तूने जो मारपीट की है दिव्या के साथ, इतने सालों तक, तूने जो टॉर्चर किया है, जिसके विल से वो इतनी स्ट्रेस में आगी, इतनी दिमार पढ़ गई, उसको डाइबिटीस हो गया, हर एक चीज तेरे वज़ी से हुआ है, जो तूने उसको टॉर्चर किया है, तुझे क्या लगा, कि दिव्या चली गई, तू अभी आयाशी करेगा तेरी गल्फ्रेंज के साथ, तो सुनो, सो कॉल गल्फ्रेंज, जो देली में और कहां कहां तुम लोग बैठे हो न, भलाई तो इसी में है, कि तुम लोग भी इसके उपर एंसी करके सेफ हो जाओ, क्यूंकि कहीं ये ना हो, आज दिव्या है और कल दिव्या के जगे पे तुम लोग हो जाओ, तो अपने आपको बचा लो और इसके उपर एंसी करके डाल दो, क्यूंकि ये ऐसा ही है, और पता नहीं अगर इसको अगर हमने अभी नहीं रोका, और आगे जाके किस-किस लड़कियों की जिन्देगी ये बर्बाद करेगा, और इस इस टू आल दी इंडास्ट्री, पीपल जितने भी आर्टिस्ट है, जितने भी आदमे के साथ जुड़े हुए हैं, प्लीज इसका बैक्ग्राउंड चेक कीजिए, इसका अच्छे से, इसका ओशिवारा पुली स्टेशन में भी दिव्या ने एंसी करवा के रखाया है, करवा चौप के दिन ये आया था, उस दिन भी मार्पिट करके गया है उसके साथ, और एक तो शादी के बाद से ही वो दिव्या को रोज मार रहा है, उसकी जूल्री भी चुरा के ले गया है, हर एक चीज इस आदमी ने जो दिव्या के साथ किया है, विद प्रूफ मैं आप सब के सामने एक-एक करके मैं एक्सपोस करूंगी, बट उससे पहले तू सुन ले गगनगब्रू, तेरी जिन्देगी अब जेल में ही सड़ेगी, ये तू आज समझ ले, तूने जो किया है ना दिव्या के साथ, उसका हिसाब तो भगवान ही तेरा आप करेगा, दिव्या तो आप बहुत अच्छे जगे पे है, वो भगवान की ही बच्ची थी और भगवान के पास ही है, और अंकल को भी नहीं देखा गया उसकी साफरिंस, इसलिए वो आज हमें छोड़के चली गई है, पर तूने दिव्या को हम से छीना है ना, तू देख जिन्देगी भर, तू और तेरी मा जेल में ही सड़ेंगे, तू देख गवदन गबरू, तू देख लीगल काउंसिलिंग करेगा तू, क्या लीगल काउंसिल लिखे रखा है तो अपने प्रोफाइल पे, लीगल काउंसिलिंग या जेल में जाके करेगा, यह जेल में करके सिख के आया है जाके 6 महीने रेके, तू देख अभी तेरी प